फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसे प्रश्नों को देखेंगे जो MPTET VARG 3 पर्यावरण हेतु बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए बिना देर किए हुए हम क्लास स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, वायुमंडल की किस परत में विद्युत आवेशित कण पाए जाते हैं? ऑप्शन है समताप मंडल, आयन मंडल, बहिर्मंडल या क्षोभ मंडल। तो दोस्तों आपको बता दूं, हमारे वायुमंडल को पांच परतों में बांटा गया है। क्षोभ मंडल, समताप मंडल, तीसरी है मध्य मंडल, फिर है ताप मंडल और लास्ट परत है बाह्य मंडल। दोस्तों तापमंडल के अंदर ही आयन मंडल आता है जिसमें विद्युत आवेशित कण पाए जाते हैं। तो इसका सही आंसर है बी, आयन मंडल। दूसरा प्रश्न है, वायुमंडल की कौन सी गैस सूर्य की परावैगनिक किरणों को सोखती है? ऑप्शन है ऑक्सीजन, ओजोन, नियॉन या हाइड्रोजन। तो इसका सही आंसर है ओजोन। ओजोन गैस है जो सूर्य की परावैगनिक किरणों को सोखती है। इसमें ओजोन से रिलेटेड एक और प्रश्न आ सकता है कि ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है। दोस्तों याद रखना, ओजोन परत समताप मंडल में पाई जाती है। ओजोन परत समताप मंडल में पाई जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न तीसरा देखते हैं। प्रश्न तीसरा है, वायुमंडल में जलवाष्प कहाँ से पहुँचती है? ऑप्शन है नदियों झीलों से, बर्फ से, पर्यावरण से या स्थल मंडल से। दोस्तों इसका सही आंसर नदियों झीलों से। नदियों झीलों में सौर विकिरण के कारण जो जलवाष्प बनती है वह वायुमंडल में पहुंचती है। चलिए प्रश्न चौथा देखते हैं। प्रश्न चार है, स्कर्वी किसकी कमी से होता है? ऑप्शन है vitamin A, vitamin B, vitamin C या आयरन। तो दोस्तों इसका सही आंसर है विटामिन सी। और विटामिन सी की पूर्ति के लिए खट्टे पदार्थ जैसे संतरा और नींबू आदि का सेवन किया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधों के विकास पर प्रभाव डालता है? ए है मृदा में मौजूद रासायनिक पदार्थ या ह्यूमस, सौर ऊर्जा या ये सभी। दोस्तों आपको बता दूं, पौधों के विकास पर तीनों प्रभाव डालते हैं, मृदा में मौजूद रासायनिक पदार्थ, ह्यूमस और सौर ऊर्जा। इसलिए इसका सही उत्तर होगा डी, ये सभी। प्रश्न छठवां है, टांसले एक जाने माने खाली स्थान है। ऑप्शन है पारिस्थितिकीविद, भूविज्ञानी, जैव भूगोलवेत्ता, प्राणी वैज्ञानिक। तो दोस्तों इसका सही आंसर है पारिस्थितिकीविद। इसमें टांसले से संबंधित एक प्रश्न और पूछ लेता है कि पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? तो इसका सही आंसर आएगा ए जी टांसले। चलिए इसके बाद प्रश्न देखते हैं। प्रश्न सातवां है, निम्नलिखित में से कौन जीव मंडल में शामिल है? ऑप्शन है पेड़ पौधे, जीव जंतु, मानव या ये सभी। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, ये सभी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
प्रश्न आठवां है, प्रकाश संश्लेषी पौधे कहलाते हैं, परपोषी, मांसाहारी, स्वपोषी या शाकाहारी। तो दोस्तों ऐसे पेड़ पौधे जो प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन बनाते हैं वे पौधे स्वपोषी पौधे कहलाते हैं। चलिए प्रश्न नौ देखते हैं। प्रश्न नौवां है, पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने किया था? ऑप्शन है Hans Ritter, E J Komardy, Ernst Haeckel, Charles Elton. तो पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम अर्नेस्ट हैकल ने किया था। इधर पारिस्थितिकी पूछा है, यदि पारिस्थितिकी तंत्र पूछता तो उसका आंसर हो जाता एजी ट्रांसले। चलिए अब देखते प्रश्न दसवां देखते हैं। प्रश्न है, पृथ्वी का कितने प्रतिशत भाग जल से घिरा है? ऑप्शन है उनतीस प्रतिशत, इकहत्तर प्रतिशत, उनहत्तर प्रतिशत या पचास प्रतिशत। तो दोस्तों आपको बता दूं, पृथ्वी का इकहत्तर प्रतिशत भाग है जो जल से घिरा है, इसलिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी। चलिए प्रश्न ग्यारहवां देखते हैं। प्रश्न ग्यारहवां है, वायुमंडल की वह परत जहां तापमान प्रायः एक समान रहता है कहते हैं क्षोभ मंडल, समताप मंडल, आयन मंडल या क्षोभ सीमा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है समताप मंडल, जहां तापमान प्रायः एक समान होता है, इसलिए समताप मंडल में वायुयान आदि चलते हैं। चलिए प्रश्न बारहवां देखते हैं। प्रश्न बारहवां है, हम चारों ओर जिन दशाओं से घिरे हुए हैं उनका योग खालिस्तान कहलाता है। ऑप्शन है जीवमंडल, आकाश, पृथ्वी या पर्यावरण। तो हम चारों ओर जिन दशाओं से घिरे हैं वो क्या कहलाता है? पर्यावरण कहलाता है। इसका आंसर है डी, पर्यावरण। प्रश्न तेरहवां है, जून 1972 में विश्व पर्यावरण सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ था? ऑप्शन है Geneva, Rio de Janeiro, Stockholm या लंदन। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, स्टॉकहोम में सन 1972 में विश्व पर्यावरण सम्मेलन का आयोजन हुआ था। अब इसके बाद प्रश्न चौदह देखते हैं। प्रश्न चौदह है, प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण क्या है? ऑप्शन है खेत, बांध, झील, पार्क। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो खेत, बांध और पार्क हैं ये क्या है? ये कृत्रिम है। और यदि पूछता है प्राकृतिक पारिस्थितिकी तो ये झील है, प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है। यदि आपसे पूछ लेता है कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण क्या है तो उसमें आता खेत, बांध और पार्क। ये क्या है? कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र के उदाहरण हैं। चलिए इसके बाद प्रश्न पंद्रहवें में चलते हैं। प्रश्न पंद्रह है, कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण क्या है? ऑप्शन है प्रवाल भित्ति, वेटलैंड, खेत या नदी। कृत्रिम जो मानव निर्मित होते हैं, तो इसका सही आंसर है खेत, सी खेत। दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो और EVS का पार्ट टू भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.